Lecture 7 में आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बात करेंगे कंजर्वेटिव और Non Conservatve Forces के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे कि सर हमने फ्रिक्शन force सुना हुआ है, हमने, अ, इलेक्ट्रोस्टैटिक force सुना है, हमने force ऑफ ग्रेविटी सुना है, ये क्या है? तो बच्चों फोर्सेस की दो ग्रुप्स हैं, एक force ऐसे हैं जो कंजर्वेटिव ग्रुप में आते हैं, दूसरे हैं जो Non Conservative ग्रुप में आते हैं। तो सबको आपको धीरे-धीरे समझाते हैं। 15 से 20 मिनट का वीडियो रहेगा, वीडियो की स्पीड बढ़ा लीजिए, कम से कम 1.25x कर लीजिए, मज़ा आएगा पढ़ने में। ठीक है, फटाफट कहानी की शुरुआत करते हैं। एक काम करते हैं, सबसे पहले इन दोनों को बाद में पढ़ना या मेरे साथ पढ़ना, फिलहाल यहाँ पर ध्यान केंद्रित करें। स्क्रीन पर मैं दो बिंदुओं को अंकित कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं यहाँ पर एक बॉडी रखता हूँ जिसका कि मास है एम। इस मास को मैं ए से बी तक ले जाना चाहता हूँ, तो ले जाने के बहुत सारे रास्ते हैं। एक तो बिल्कुल सीधा रास्ता है, एक मैं ऐसा रास्ता ले सकता हूँ, हाँ सर बिल्कुल सही है, मैं चाहूँ तो उसको ऐसा ऐसा ले जा सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन तीनों ही केसेस में मुझे क्या करना पड़ेगा सर, आपको ना मेहनत करनी पड़ेगी, बिल्कुल सही, work करना पड़ेगा। work कब होता है? जब सर एक force होता है, और क्या होता है सर, force के साथ साथ डिस्प्लेसमेंट भी होना चाहिए उसी डायरेक्शन में। ये दोनों चीज़ें जब हमको दिखती हैं तो हम कहते हैं WORK इज done. बिल्कुल सही, तो आपने सही पढ़ा है जो भी अभी तक पढ़ा है। और अच्छा एक चीज़ और, लेक्चर में आगे जाने से पहले भाई, आ, 6 वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं, तो सबको बिल्कुल सीक्वेंस में देखना, पहले से लेके छठवें तक, राइट। हर चीज़ को कनेक्ट कर पाओगे, work समझोगे तो काइनेटिक ENERGY समझोगे, तो WORK ENERGY समझोगे तो फिर पोटेंशियल ENERGY समझोगे, और फिर आज का लेक्चर है, ठीक है, कंजर्वेटिव और Non Conservatve Forces. क्या होता है सर, देखिए यहाँ पर मेरे पास दो टेस्ट्स हैं, ये है टेस्ट 1 और ये है टेस्ट 2। ऐसा क्यों कह रहा हूं अभी आपको समझ में आएगा। किसी भी force, कोई भी force कंजर्वेटिव तब कहलाएगा या तो वो टेस्ट 1 को पास कर ले या फिर टेस्ट 2 को पास कर ले। और यकीन मानिए अगर वो टेस्ट 1 को पास कर लेता है तो इस टेस्ट 2 को भी पास वो कर लेगा, एंड वाइसा वर्सा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। तो ये दोनों टेस्ट क्या है आपको लिटरली मैं करके दिखाऊंगा, थोड़ा देर रुकना है। अभी जो लिखा हुआ है उसको मैं, आ, उसका रूप बदलता हूँ, मैथमेटिकली आपको करके दिखाते हैं। अब ज़रा पढ़ते हैं, जूम करके पढ़ते हैं। <clears throat> If the work done by the force in displacing an object is independent of the path followed and rather depends on the end states, then such a force is conservative. बहुत बढ़िया। दूसरा टेस्ट ये कह रहा है, if the work done by a force in moving a body along any closed path, closed path, closed path ऐसा पाथ होता है कि आपने अगर शुरुआत किसी पर्टिकुलर पॉइंट से की, आप घूम फिर करके वापस उसी पॉइंट पर आ जाते हो, उसको हम लोग क्लोज्ड पाथ कहते हैं।
उसके लिए एक और शब्द है, उसको हम कहते हैं साइकिल। अब ये सब थर्मोडायनेमिक्स में जब जाएंगे तो आपको सिखाएंगे, ठीक है। एनीवेज, तो चलो समझते हैं। कहने का मतलब यह है, इस ऑब्जेक्ट को अगर मैं force लगा करके, क्या force लगा करके डिस्प्लेस करता हूं, ट्रैक वन को फॉलो करके या फिर ट्रैक टू को फॉलो करके, दोनों ही परिस्थितियों में अगर ये work done सेम आया तो ऐसे force को हम क्या कहते हैं, कंजर्वेटिव कहते हैं। बात समझ में आई सभी को? ठीक, एक बार फिर से पढ़ना पड़ेगा। अगर हम work कर रहे हैं, देखो, if the work done by the force in displacing an object is independent of the path followed, path one followed हुआ है या पाथ टू फॉलो हुआ है या यहाँ पर पाथ थ्री फॉलो हुआ है, उसको उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इंडिपेंडेंट है वो, independent of the path followed. हाँ, फर्क किससे पड़ता है? डेस्टिन मतलब स्टार्टिंग से और एंडिंग से। इसको हम कहते हैं क्या? इसको हम कहते हैं एंड स्टेट्स। अगर ऐसा होता है तो हम क्या बोलेंगे, वो force कंजर्वेटिव है, ठीक है। अगर किसी force की हम टेस्टिंग करते हैं और हमें ये पता लगता है कि भाई स्टार्टिंग और एंडिंग तो सेम है, भाई अगर मैं स्टार्टिंग को एंडिंग तक हमको पहुंचना है तो अगर मैं ट्रैक वन को फॉलो करता हूं, ट्रैक टू को फॉलो करता हूं या ट्रैक थ्री को फॉलो करता हूं, जो मर्जी ट्रैक फॉलो करो, work उतना ही आ रहा है ना। तो ऐसे force को हम कौन सी कैटेगरी में डालते हैं? कंजर्वेटिव। खत्म, और ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा, अगर ये सेम नहीं आया तो, सर सेम नहीं आया तो सीधी सी बात है, इसको हम कौन सी कैटेगरी में डालेंगे? इसको हम डाल देते हैं Non Conservatve Forces की कैटेगरी में। बहुत सिंपल है। अब प्रश्न ये उठता है कि ऐसे कौन से फोर्सेस होते हैं सर जो कंजर्वेटिव होते हैं? तो वो होता है ग्रेविटेशनल, इलेक्ट्रोस्टैटिक और इलास्टिक। और सर ऐसे कौन से फोर्सेस होते हैं जो Non Conservative होते हैं? तो वो होते हैं फ्रिक्शन और विस्कोसिटी। समझ गए इतना? ठीक है सर, अभी बिल्कुल आपको प्रूफ करके दिखाएंगे कि ग्रेविटेशनल force जो है वो कंजर्वेटिव है। वो समझ जाओगे तो फ्रिक्शन Non Conservative क्यों है ये भी समझ जाओ, ठीक है। तो बिल्कुल वीडियो को एंड तक देखना है, ठीक है। अच्छा, और यहाँ तक अगर आपने वीडियो को देख लिया है तो भाई आ, क्या कर रहे हो, बड़ी मेहनत लगती है सब वीडियो बनाने में। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो जितना ज़्यादा हो सके, और बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लेना क्योंकि ऐसे वीडियोज़ लगातार अब अपलोड होते रहेंगे। एनीवेज, मुद्दे पे आते हैं, ठीक है सर। तो अगर टेस्ट को पास कर लेता है कोई भी टेस्ट, टेस्ट वन, अभी तो फिलहाल मैं आपको टेस्ट वन समझा रहा हूँ, टेस्ट टू तो मैंने आपको समझाया भी नहीं है इनफैक्ट, ठीक है। तो अगर पास कर लिया, अगर दोनों केस में work done सेम आया, कोई भी पाथ फॉलोड हो तो कंजर्वेटिव है, अगर नहीं आया तो Non Conservative है, सिंपल सी बात है। ओके, दूसरा देखिए क्या लिखा है, <clears throat> if the work done by a force in moving a body along any closed path, मतलब सर अगर यहां से स्टार्ट करें, पहले हम इस तरफ जा रहे हैं ए से बी की तरफ और हम वापस आ रहे हैं बी से ए की तरफ, तो कुछ work तो करना पड़ेगा। तो ये work done साइक्लिक प्रोसेस का work done है, आपको समझाता हूं कैसे। देखिए डब्लू ए वन बी, ये ट्रैक फॉलो किया आपने, बी तक पहुंच गए। अब आप बी से टू होते हुए ट्रैक टू फॉलो करते हुए ए तक पहुंचते हैं, डब्ल्यू बी टू ए। ये work done कितना होगा ये आपको समझना है, ध्यान से देखिए। ये दोनों work done, ठीक है, आपने शुरुआत ऐसी की फिर आप लौट के आए। ये जो होगा असल में ये ज़ीरो होगा। अगर ये ज़ीरो हुआ तब भी force क्या कहलाएगा, कंजर्वेटिव कहलाएगा। तो आप चाहो तो इस वाले को टेस्ट कर लो, आप चाहो तो इस वाले को टेस्ट कर लो, आप पहुंच जाओगे रिजल्ट तक। अब देखिए W sir A one B, ध्यान से देखना, plus W B to A लिखा हुआ है, इसको मैं उल्टा लिख सकता हूँ क्या? हाँ सर लिख सकते हैं। तो उल्टा ऑफ क्या हो जाएगा, ए टू बी हो जाएगा। हाँ सर हो तो जाएगा, बहुत बढ़िया, ये ए टू बी है, ठीक है। ए टू बी किसके बराबर है सर, ए वन बी के बराबर है। तो डब्ल्यू ए वन बी और ये माइनस का साइन आ गया, प्लस के साथ माइनस हो गया। डब्ल्यू ए टू बी किसके बराबर है, डब्ल्यू ए वन बी के बराबर है। तो ये क्या आया, हाँ सर जीरो आ रहा है बस। ये कौन सा केस है, ये है आपका टेस्ट टू। आप समझ जाओ इस बात को, ये क्या समझाया मैंने अभी आपको, टेस्ट टू। फिर से मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये जो पहला वाला है ये है हमारा टेस्ट वन और ये जो दूसरा वाला है ये है हमारा टेस्ट टू। ये दोनों बात किसकी है, ये टेस्ट वन है। समझ गए? समझ गए सर, इतना समझ गए तो अब आगे बढ़ेंगे, ठीक है। बाकी नोट्स का कुछ जुगाड़ कर रहा हूँ मैं, देखता हूँ आप लोगों के लिए एप्लीकेशन में ही नोट्स की कुछ सुविधा करेंगे, राइट। ओके, टेस्टिंग करते हैं सर, जिससे पता लगे कि ये ग्रेविटेशनल force कंजर्वेटिव है, जिससे पता लगे कि ये फ्रिक्शन force Non Conservatve है। बहुत सही, बहुत ही उचित क्वेश्चन है आपका। और टेस्टिंग दोनों आपको करके दिखाऊंगा मैं, टेस्ट वन और टेस्ट टू दोनों करके दिखाऊंगा। चलो अगले स्लाइड पे चलते हैं। एक केस ले लेते हैं। ज़मीन पर एक ब्लॉक रखा है जिसका कि मास है एम, उसको मैं कुछ एच हाइट तक लेकर जाना चाहता हूं, तो क्या करना पड़ेगा सर, force लगा करके उसको हम ऊपर ले जाएंगे तो जाहिर सी बात है work होगा उसमें। तो ये एक ट्रैक है, ठीक है, इसको थोड़ी देर में लिखूंगा मैं यहाँ ए से लेके बी तक। अच्छा, एक और चीज़, <clears throat> अब मैं ट्रैक को चेंज कर रहा हूँ, जिग जैग थोड़ा सा बना रहा हूँ इस प्रकार से। दोनों केसेस में आप ये देखोगे कि work done सेम निकल करके आएगा। अब कैसे, थोड़ा सा प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा मुझे आपको, ठीक है। चलो ध्यान से देखिए, छोटे हो जाते हैं, हाँ जी ठीक है सर। सर यहाँ पर एक force तो लगाना पड़ेगा, आप सिर्फ चाहो तो एम जी के साथ भी एनालिसिस कर सकते हो। मैं एक एक्सटर्नल force यहाँ पे लगा देता हूँ, ए बी मैंने लिख दिया, इस ट्रैक को मैंने दे दिया A one two three B, बहुत बढ़िया। एक force लगाते हैं एक्सटर्नल, जो मैग्नीट्यूड में एम जी के बराबर रहेगा, डायरेक्शन अलग रहेगा उसका, ऊपर की तरफ है, ठीक है, मैग्नीट्यूड में एम जी के बराबर है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो उसको इस एफ, एफ एक्सटर्नल को भी आप चाहो तो force ऑफ ग्रेविटी बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मैग्नीट्यूड में वही है।
अच्छा work done क्या लिखोगे sir? F external into displacement लिख लो, वाई डायरेक्शन में तो डेल्टा वाई लिखा। सर force ऊपर लगाया आपने, बहुत बढ़िया, डिस्प्लेसमेंट भी सर ऊपर है, तो दोनों वेक्टर्स के बीच में सर कोई एंगल नहीं है, मतलब क्या लिखेंगे हम? जीरो डिग्री, तो लिखो, ठीक है। एम जी मैग्नीट्यूड में डेल्टा वाई मतलब सर एच है, लिखो, और कॉस जीरो, इसका वैल्यू निकल गया कितना? एम जी एच, बहुत बढ़िया। हाँ सर ये तो आसान था, आसान ही है सब कुछ, सब कुछ समझ जाओगे आप। ये हो गया, इसको मैं रब कर रहा हूँ, हटा दिया। अब इस इधर आ जाओ। अब आप सोच रहे होगे कि सर यहाँ पे work ज़्यादा आएगा, पहले ए से वन आएगा, वन से टू होगा, फिर टू से थ्री, फिर थ्री से बी, बिल्कुल नहीं। यहाँ पे work सिर्फ दो जगह मिलेगा आपको, ए से वन में और टू से थ्री में। ऐसा क्यों? क्योंकि आप देखेंगे अभी work done ए से बी, यहाँ से यहाँ तक पहुँचना है, स्टार्ट से एंड तक। देखिए किसके किसके बराबर, पहले ए से वन तो force इंटू डिस्प्लेसमेंट में लिखा, ठीक है, ए से वन, फिर वन से टू, तो ये देखिए ये वन से टू, फिर टू से थ्री, ये देखिए टू से थ्री, फिर देखिए थ्री से बी, ये देखिए थ्री से बी। हाँ सर दिख तो गया। इन चारों ट्रैक में एक बार मैं वापस लाता हूँ, अगर यहाँ पर ले जाना है, एफ एक्सटर्नल ऊपर ही लगा हुआ है, उसका डायरेक्शन में कोई चेंज नहीं आ रहा, जो एफ एक्सटर्नल है वो ऊपर ही लगा हुआ है, ठीक है। अगर ये एक्सटर्नल force आप नहीं लगाओगे तो वो बैलेंस कैसे करेगा, आपको तो विदाउट एनी एक्सेलरेशन उसको ऊपर लेके जाना है ना, ठीक। और यहाँ पर भी देखिए एफ एक्सटर्नल, यहाँ पर भी एफ एक्सटर्नल, तो वो सिमिलरिटी दिखनी चाहिए आप। अब आप देखिए एफ एक्सटर्नल कहाँ लग रहा है, ऊपर, डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है सर, ऊपर, तो दोनों के बीच में एंगल कितना होगा सर, जीरो। एफ एक्सटर्नल कहाँ लग रहा है, ऊपर, डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है, राइट में, तो दोनों के बीच में एंगल कितना दिख रहा है सर, नाइंटी लिखो। अब देखिए एफ एक्सटर्नल सर ऊपर है, डिस्प्लेसमेंट टू से थ्री वो भी ऊपर है, तो दोनों के बीच में एंगल कितना हुआ sir, zero. F external sir ऊपर है, डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है सर, इस दिशा में हो रहा है, तो दोनों के बीच में एंगल सर फिर से नाइन्टी डिग्री। समझ में आया? बस आपको वैल्यूज को प्लग इन करना है और काम खत्म हुआ। अब देखिए डॉट प्रोडक्ट में ए डॉट बी जब हम करते हैं तो रिजल्ट आता है magnitude of A magnitude of B और दोनों वेक्टर्स के बीच का एंगल कॉस थीटा होता है। तो अगर ये वैल्यू अगर जीरो है तो वन आएगा वैल्यू, बात समझ में आ रहा है। यहाँ पे नाइन्टी आ रहा है, तो ये जो नाइन्टी वाले केसेस है ना ये तो खत्म हो जाएंगे क्योंकि जीरो हो जाएंगे एक प्रकार से, ठीक। <coughs> इसको जीरो कर देते हैं, जो बच जाता है तो मैं उसको लिख लेता हूँ। ए से वन बच गया और टू से थ्री बच गया, जीरो डिग्री पे वन होता है कॉस जीरो का वैल्यू, ठीक है sir. Magnitude sir M G, displacement यहां से यहां तक बच्चों जो डिस्प्लेसमेंट है ये है एच बाई टू, इसको मैं आपको यहां लिख करके बता देता हूँ। ये भी कितना है यहां से यहां तक एच बाई टू है, ऐसा आप समझ जाओ, ठीक है। तो एच बाई टू लिखो कॉस जीरो, फिर यहाँ पे भी M G H by two और कॉस जीरो, बस इतना है, सॉल्व कर लो, आ जाएगा कितना एम जी एच। तो ये पहले टेस्ट का हमको प्रूफ मिल गया, यही था ना, हाँ यही था।
work done निकालो, कोई भी ट्रैक फॉलो करे सेम आएगा, बस एंड पॉइंट्स जो है वो सेम होना चाहिए। तो यहाँ पर भी ये जो एंड पॉइंट्स हैं, ये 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 सेम है, उनको मैंने चेंज नहीं किया, छेड़ा नहीं है, ठीक। ओके, एक तरीका तो ये था। ओके, अब देखिए दूसरा तरीका, एक वॉलीबॉल है, ये देखिए, इसका मास वॉलीबॉल नहीं है शायद, बास्केटबॉल है, वॉलीबॉल बोल दिया गया। मास एम है, तो सर वेट कहाँ, नीचे की तरफ एम जी, बहुत बढ़िया। ये स्टार्टिंग पॉइंट है, इसको ऊपर उछालना है, फिर वो ऊपर जाएगा, उसकी गति कम होती जाएगी, फिर वो नीचे आएगा। कैसा? कुछ ऐसा। भाई मैं जानता हूँ बॉल जो है ऊपर जाएगा तो इसी ट्रैक को फॉलो करके नीचे आएगा, लेकिन इसको ये ओवरलैप हो जाएगा, फिर कचड़ा टाइप का दिखेगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा दूर दूर कर दिया है, समझ जाना बात को। स्टार्ट टॉप एंड। दूसरा जो है हमारा टेस्ट बच्चों, वो ये कहता है कि भाई work done in work done by the force in moving a body along any closed path is zero. Closed path, ये क्लोज्ड पाथ ही है, बात को समझो, ऊपर जा रहा है और वापस यहीं पे आ रहा है, तो ये क्लोज्ड पाथ है, जहां से स्टार्ट हुआ वहीं पे खत्म हो रहा है। थोड़ा मेरे को दूर दूर बनाना पड़ा, नहीं तो समझ रहे हो ना, खिचड़ी हो जाता। अब गरम मसाला एक बार बन गया तो उसमें से सारे मसाले अलग कर सकते हो नहीं कर सकते हो। <clears throat> ये है कहानी, स्टार्ट से टॉप और टॉप से एंड। अगर ये जीरो आया, अगर आया तो भी force क्या है, कंजर्वेटिव है। तो मैंने आपको कुछ टाइम पहले बताया था कि ये जो ग्रेविटेशनल force है ये कैसा है, कंजर्वेटिव है। तो ग्रेविटेशनल force क्या होता है, एमजी होता है। तो उसी एमजी का आपने देखा यहाँ पे M G M G M G M G क्या आया, पहला टेस्ट में पास हो गया। हाँ सर, तो अगर पहले में पास हो गया तो वो एम जी जो है दूसरे में भी पास हो जाएगा। अच्छा एक चीज़ आप ये सोचना कि जब आप बॉल को ऊपर फेंकोगे, यार कुछ बॉल जैसा है क्या, नहीं, बॉल को जब ऊपर फेंकोगे तो बॉल का मास एम है, उसका एम जी हमेशा नीचे लगे रहेगा। बॉल यहाँ पहुंच गया, एम जी नीचे ही लगा है, यहाँ पहुंच गया, एम जी नीचे ही लगा है। बात समझ रहे हैं? ठीक, ऊपर एक्सटर्नल force आपको और लगाने की जरूरत नहीं है। बॉल जैसे ही आपने ऐसा फेंका ना, आपके हाथ से जैसे ही बॉल छूटा, यहाँ पे जैसे ही बॉल आया, ठीक, ऊपर गया फिर नीचे आया, पूरे उतने देर के लिए बॉल में सिर्फ नीचे की दिशा में एक ही force लगेगा, या फिर आप ऐसा कह सकते हैं बॉल में सिर्फ एक force लगेगा, और वो कौन सा है, एम जी। ये एम जी force क्या कर रहा है, उसको डिसेलरेट कर रहा है, बॉल की गति को धीरे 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 कम कर रहा है, और इस लेवल पर जाकर के बॉल की गति बिल्कुल शून्य हो जाती है। अब फिर बॉल अपना डायरेक्शन चेंज कर लेता है नीचे की दिशा में, फिर वेलोसिटी वेक्टर नीचे आ जाता है और उसका मैग्नीट्यूड कंटिन्यूसली बढ़ते जाता है। ये होती है कहानी, तो आप काइनेमेटिक्स में पढ़े हो, ठीक है। हाँ सर, मुद्दे पे आते हैं। तो देखो ये ट्रैक है, जूम करूँ क्या, समझ तो गए हो वैसे तुम लोग, स्टार्ट टॉप और एंड, ठीक है सर। स्टार्ट से टॉप, force सर नीचे, डिस्प्लेसमेंट ऊपर, फिर से force नीचे है सर, डिस्प्लेसमेंट ऊपर है सर।
एंगल कितना है सर? 180। बहुत बढ़िया, चलो करते हैं काम। कितना है एंगल? 180। अच्छा, यहाँ पे सर एम जी नीचे है सर, बहुत बढ़िया। डिस्प्लेसमेंट सर, डिस्प्लेसमेंट भी नीचे है, तो दोनों के बीच का एंगल सर 0 डिग्री आएगा। बहुत बढ़िया, तो यहाँ पे लिख दिया, जो मुद्दे की बात है वो मैंने लिख दी, ठीक। अब रखो वैल्यू एम जी और ये इस पूरे डिस्प्लेसमेंट एच के लिए एच, और एंगल रहेगा कॉस 180। यहाँ पर भी देखिए प्लस एम जी, पूरा डिस्प्लेसमेंट एच, और कितना रहेगा कॉस 0। सॉल्व करेंगे कितना आएगा, देखो बच्चों ये जो वैल्यू है ये प्लस वन आएगी, कॉस 0 की जो वैल्यू होती है ना ये होती है प्लस वन, और कॉस 180 की जो वैल्यू होती है ये होती है माइनस वन। तो अल्टीमेटली ये रिजल्ट जो है वो निकल करके आएगा कितना, वो आ जाएगा शून्य। ठीक, देखो मैं दिखाता हूँ आपको, minus M G H plus M G H, ये आ गया जीरो, खेल खत्म है, खेल खत्म है। तो ये था Conservative Forces. जैसा मैंने कहा 15 से 20 मिनट लगेंगे, मैंने बता दिया। इसके अलावा अगर कोई मन में शंका है, कोई डाउट है तो बिल्कुल नीचे कमेंट करना, और भाई कोशिश करो कि वीडियो को और भी लोगों के साथ आप शेयर करो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो and press the bell icon so that you are always notified whenever I upload any video. ठीक है, चलते हैं या फिर, फिर से मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। Good day.